नमस्कार दोस्तों, अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी और बेहद बिग breaking news सामने आ रही है। तमिलनाडु में एक निजी लॉजिस्टिक कंपनी का ट्रक सिथोडू के पास हादसे का शिकार हो गया। बताया जा रहा है कि आगे चल रही किसी वाहन में लगी तिरपाल उड़ करके ट्रक की विंडशील्ड पर आ गई थी। इसकी वजह से ड्राइवर का कंट्रोल ट्रक पर नहीं रहा और वह बड़ी दुर्घटना का शिकार हो गया। अब दोस्तों, मुख्य बात है वो यह है कि जो ट्रक हादसे का शिकार हुआ उसके अंदर 810 किलो सोने के गहने भरे हुए थे। बताया जा रहा है कि इन गहनों की कीमत करीब छः सौ छियासठ करोड़ रुपए थी। इन्हें ट्रक में भरकर कोयम्बटूर से सेलम ले जाया जा रहा था। लिहाजा इस मूल्यवान ट्रक के हादसे के शिकार होने की खबर मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंच गई। इसके बाद हाई सिक्योरिटी वाले एक दूसरे ट्रक को मौके पर भेजा गया। कड़ी सुरक्षा के बीच पुलिस अधिकारियों के सामने ट्रक के अंदर रखे सोने के आभूषणों को निकालकर दूसरे ट्रक में लोड किया गया। इसके बाद गहनों को सेलम में उनकी मंजिल के लिए रवाना किया गया। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया है, जिसमें देखा जा रहा है कि हाई सिक्योरिटी वाले ट्रक से कैसे सोने के गहने भरे बॉक्स को ट्रक से खाली किया जा रहा है। इस दौरान पुलिसकर्मी पूरी मुस्तैदी के साथ वहां मौजूद रहे हैं। पुलिस ने बताया कि वाहन चालक शशि कुमार और सुरक्षा गार्ड पोलराज को बचा लिया गया है। हादसे में घायल होने की वजह से उन्हें भवानी सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। फिलहाल दोनों की हालात खतरे से बाहर बताई जा रही है। हर अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।